ये है cute bodyguard episode 2 का एक्सप्लेनेशन। तो एपिसोड के स्टार्टिंग में हम देखते हैं कि मिस बाई मिस्टर गू से मिलने आ रही थी, पर वो देखती है कि मिस्टर गू जिंगजिंग को कैरी करके ले जा रहा था। वो देखकर मिस बाई को अच्छा नहीं लगता है। मिस बाई मिस्टर गू के पास जाकर उससे नया फ़ोन देता है, जिसके अंदर उसके असिस्टेंट और मिस बाई का नंबर सेव था। मिस बाई उससे पूछता है कि तुम और कितनी देर यहाँ पर रहने की सोच रहे हो। मिस्टर गू बोलता है कि पता नहीं, पर जब तक ग्रैंडपा को एक नया सक्सेसर नहीं मिल जाता तब तक मुझे यहाँ पर ही रहना होगा। दूसरी तरफ जिंगजिंग उसके पेरेंट्स को कहती है कि मिस्टर गू इलीगल काम करता है, जिस वजह से उसके पेरेंट्स को भी मिस्टर गू के ऊपर शक हो जाता है। वो सब मिस्टर गू और मिस बाई की बातें सुन लेते हैं। फिर उन्हें पता चलता है कि मिस्टर गू एक्चुअली में गू कंपनी का सक्सेसर है। ये सुन के वो सब शॉक्ड हो जाते हैं और फिर वो सब एक दूसरे को ऑकवर्डली देखने लग जाते हैं। फिर जिंगजिंग और उसके फादर मिलकर गू कंपनी के बारे में इंटरनेट पे सर्च करते हैं। फिर उन्हें फ़ोटो में मिस्टर गू दिखाई देता है, पर जिंगजिंग फिर फ्रस्ट्रेटेड हो जाती है क्योंकि अब से उसे मिस्टर गू का सारा काम करना पड़ेगा। उसके बाद मिस्टर गू उन्हें पैसे दे देता है और अपना वॉच वापस ले लेता है। मिस्टर गू बोलता है कि मैंने पैसे दे दिया है तो मैं अब जिंगजिंग का रूम ले सकता हूँ। मिस्टर गू को पिंक कलर अच्छा नहीं लगता है, इसलिए वो जिंगजिंग से सभी चीज़ें हटवा रहा था। जिंगजिंग की मदर मिस्टर गू का बहुत अच्छे से ख्याल रख रही थी। जब मिस्टर गू को लैपटॉप चाहिए था, वो जिंगजिंग की लैपटॉप उसे दे देती थी। उसके बाद गलती से मिस्टर गू से एक टॉय टूट जाता है। जिंगजिंग मिस्टर गू के ऊपर बहुत ही गुस्सा हो जाती है। मिस्टर गू आकर बोलता है कि ये तो सिर्फ एक खिलौना है, मैं पैसे दे दूंगा। जिंगजिंग गुस्सा होके बोलती है कि सब कुछ हम पैसे से नहीं खरीद सकते हैं, और ये बोल के वो वहाँ से चली जाती है। फिर मिस्टर गू जिंगजिंग से पानी लाने के लिए बोलता है। पानी पीने के बाद मिस्टर गू बोलता है कि ये ज़्यादा ही गर्म है। फिर जिंगजिंग फिर से पानी ले आती है। फिर वो बोलता है ये ज़्यादा ही ठंडा है। फिर जिंगजिंग पानी ले आकर बोलती है कि मैंने इस बार थर्मोमीटर से चेक भी किया है। पर मिस्टर गू उसे फिर से ले आने के लिए बोलता है क्योंकि जिंगजिंग ने थर्मोमीटर यूज़ किया था। फिर जिंगजिंग बोलती है कि आप कंपनी छोड़कर यहाँ पर मुझे परेशान करने के लिए क्यों रह रहे हैं? मिस्टर गु बोलता है कि मुझे कंपनी नहीं संभालना है। जिंग जिंग बोलती है कि अगर तुम्हें नहीं संभालना है तो मैं तुम्हारी बिजनेस संभाल लूँगी। मिस्टर गु बोलता है ठीक है तो तुम चली जाओ। पर फिर जिंग जिंग पानी लाने चली जाती है। जब मिस्टर गु उसका लैपटॉप ओपन करता है उसे वही डॉल दिखता है। मिस्टर गु को समझ में आता है कि वो डॉल जिंगजिंग के लिए बहुत ही स्पेशल और इम्पोर्टेंट था क्योंकि उसे जिंगजिंग ने खुद से डिज़ाइन किया था। फिर मिस्टर गु जिंगजिंग के लिए एक सॉरी नोट लिखता है। अब रात को वॉशरूम से आकर जिंगजिंग फिर से अपने ही रूम में सो जाती है। अब मिस्टर गु उसे उठाने के लिए एक झाड़ू का इस्तेमाल करता है। जिंगजिंग उठ जाती है और मिस्टर गु को बोलता है कि तुम एक बैड गाय हो क्योंकि तुम मुझे अटैक करने की कोशिश कर रहे थे। फिर मिस्टर गु बोलता है कि तुम खुद रॉन्ग रूम में आ गई हो, अगर फिर से तुमने मुझे बैड गाय बोला तो मैं तुम्हारी सैलरी काट लूँगा। ब्रेकफास्ट के टाइम जिंग जिंग मिस्टर गु को इरिटेट कर रही थी। उसके बाद जिंग जिंग का सीनियर वहाँ पर आ जाता है जिसे देखकर जिंग जिंग बहुत खुश हो जाती है। फिर जिंग जिंग की सीनियर उसे पूछता है कि ये कौन है। जिंग जिंग बोलती है कि ये हमारा नया किराएदार है। फिर हानरन जिंगजिंग का सीनियर अपना हाथ देता है हैंडशेक करने के लिए, पर मिस्टर गु रूडली सिर्फ अपना नाम बोलता है। फिर जिंगजिंग बोलती है कि उसे छोड़ो, वो ऐसा ही है। जिंगजिंग के सीनियर बोलता है कि वो यहाँ पर मार्शल आर्ट सीखने आता था। फिर वो बोलता है कि तुम जिस तरह से बात कर रहे हो लगता नहीं कि तुम यहाँ के किराएदार हो। मिस्टर गु सच बताने जा रहा था तभी जिंगजिंग बात घुमा देती है। फिर उसकी सीनियर उसका नया बुक जिंगजिंग को देता है। फिर जिंगजिंग के सीनियर बोलता है कि अब मुझे जाना चाहिए क्योंकि मुझे प्लेन पकड़ना है। मिस्टर गु जिंगजिंग को देखकर बोलता है कि तुम उसे पसंद करते हो ना, क्या तुमने कभी किसी को डेट किया है? जिंगजिंग बोलती है कि मुझे कई लोगों ने कन्फेस किया है पर मेरे हार्ट में सिर्फ सीनियर ही है। मिस्टर गु बोलता है कि पर मैं तो उसे पहले ही देखकर समझ गया कि उसके दिल में तुम्हारे लिए कोई भी फीलिंग्स नहीं है। उसके बाद जिंगजिंग अपने फ्रेंड के पास जाकर सब इंसिडेंट्स बताती है और वो ये भी बोलती है कि मिस्टर गु ने उसका फेवरेट टॉय तोड़ दिया है। उसकी फ्रेंड उसे चुप कराती है और बोलती है कि वो उसे नया ला देगी। अब उसके बाद मिस्टर गु जिंगजिंग को बहुत परेशान कर रहा था। वो उससे कभी पानी ले आना, कभी मॉस्किटो कॉयल को ले आना, कभी मेडिसिन्स ले आना, ये सारे काम उससे करवा रहा था। वो उससे साफ सफाई भी करवा रहा था। तब मिस्टर गु उसे कॉन्ट्रैक्ट दिखाकर और उसके मदर की धमकियां देकर उसे डरा रहा था। फिर रात को जिंगजिंग उसकी फ्रेंड के पास जाकर सब कुछ सुनाती है।
जिंग जिंग ये भी बोलती है कि वो किसी लड़की को नहीं छू सकता है, पर वो मुझे छू सकता है, ज़रूर वो मुझसे झूठ बोल रहा है। उसकी फ्रेंड बोलती है कि हो सकता है कि वो ये सब कर रहा है क्योंकि वो तुम्हें अपने पास रखना चाहता है और वो तुमसे प्यार करता है। उसकी फ्रेंड बोलती है कि तुम दोनों एक टीवी शो कपल के जैसे हो और अब देखना वो तुम्हें बहुत सारे क्लोथ्स खरीद के देगा और तुम्हें बिल्कुल चेंज कर देगा। मिस्टर गू को एक स्कल्पचर एग्जीबिशन पे जाने के लिए इनविटेशन आया था। मिस्टर गू जिंगजिंग को बोलता है कि हम क्लोथ स्टोर पे जा रहे हैं। ये सुन के जिंगजिंग को लगता है कि मिस्टर गु सच में उसे ड्रेस देगा, पर मिस्टर गु फिर बोलता है कि उसे अपने लिए कपड़े खरीदना है। फिर जिंगजिंग सोचती है कि मैं भी क्या सोच रही थी, ये क्यों मुझे कपड़े खरीदेगा। जिंगजिंग उसे वहाँ के लोकल मार्केट में ले जाती है। फिर मिस्टर गु चीप क्लोथ्स में भी हैंडसम लग रहा था। उसे देखकर शॉपकीपर मिस्टर गु की बहुत तारीफें कर रही थी। फिर वो बोलती है कि जिंग जिंग तुम्हारा बॉयफ्रेंड बहुत ही हैंडसम है, पर जिंग जिंग बोलती है कि वो मेरी बॉयफ्रेंड नहीं, वो मेरा बॉस है। मिस्टर गु बोलता है कि ये तुम्हारे लिए एक ऑनर है कि सभी तुम्हें मेरी गर्लफ्रेंड समझ रहे हैं। पर फिर मिस्टर गु जिंग जिंग को भी ड्रेस खरीद देता है। फिर जिंग जिंग बोलती है कि मैं इस ड्रेस को पहन के फाइट कैसे करूँगी। मिस्टर गु बोलता है कि तुम्हें फाइट करने की कोई ज़रूरत नहीं है। अब जिंग जिंग को हील पहन के चलने में परेशानी हो रही थी। फिर मिस्टर गु एक स्कल्पचर को बहुत टाइम से देख रहा था। जिंग जिंग आकर बोलती है कि क्या तुम्हें समझ में नहीं आ रहा है कि तुम इतनी देर से इसे देख रहे हो। मिस्टर गु बोलता है कि तुम नहीं समझोगी। पर जिंग जिंग एक आर्ट स्टूडेंट थी, इसलिए वो मिस्टर गु को उस स्कल्पचर के बारे में समझा देती है। पर गलती से जिंग जिंग की वजह से वो स्कल्पचर गिर जाता है। पर फिर मिस्टर गु जिंग जिंग को बचा लेता है और उस स्कल्पचर की प्राइस पे कर देता है। उसके बाद जिंग जिंग मिस्टर गु को ट्रीट देती है और उसे बचाने के लिए thank you बोलती है। और फिर वो बोलती है कि मैं आपको पे कर दूंगा, पर आप प्लीज़ मेरे पेरेंट्स को इस बारे में मत बोलना। मिस्टर गु बोलता है कि तुम मेरी बॉडीगार्ड बन के इस प्राइस को पे कर सकते हो। जिंग जिंग बोलती है कि पर इसमें तो बहुत टाइम लग जाएगा। मिस्टर गु बोलता है कि हो सकता है पाँच साल लग जाए। फिर जिंग जिंग बोलती है कि मुझे लग रहा था कि तुम अच्छे इंसान हो। मिस्टर गु बोलता है कि अगर तुम्हारे मदर को इस बारे में पता चला तो क्या होगा। जिंग जिंग को डर लगता है और फिर वो अग्री कर जाती है। उसके बाद मिस्टर गु जिंग जिंग का एक वीडियो बनाता है जहाँ पर जिंग जिंग बोलती है कि वो उसका बॉडीगार्ड बनेगी पाँच सालों के लिए। जिंग जिंग की मदर उससे बोल रही थी कि तुम्हें पार्लर आना चाहिए और फेशियल करवाना चाहिए। तभी जिंग जिंग को एक वीडियो मिलता है जो कि मिस्टर गु ने उसे सेंड किया था। जिंग जिंग उसके मदर से पूछती है कि अगर मैं अपनी फ्रेंड को आपके पार्लर में ले आऊँ तो क्या मुझे भी पैसे मिलेंगे? उसकी मदर हाँ बोलती है। जिंग जिंग फिर उसकी मदर से पूछती है कि सबसे एक्सपेंसिव पैक कौन सा है? उसकी मदर बोलती है कि थर्मेज पैक सबसे एक्सपेंसिव है। और ये वीडियो इतना ही था, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।